तो आज आपके साथ बने एक नए वीडियो जो ट्वेल्थ के है the last lesson. Welcome back in my channel three D point. आज बात करेंगे द लास्ट लेसन स्टोरी को जो अल्फोंस डेविड ने लिखे हैं। और आज हम इसे introduction, character in the story और समरी के साथ पढ़ेंगे क्लियरली रूप से, जिससे आप समझने में आसानी होगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। Set in the day of France and Prussian, Prussian का है जर्मनी में, means the set in the day of France Prussian war, means जो जर्मनी और फ्रांस जिसको बोला जा रहा है, जर्मनी और फ्रांस दो देश है, वो दोनों युद्ध में स्थापित थे। Germany occupied two French district of Alsace and Lorraine. Germany जो है दो डिस्ट्रिक्ट को फ्रेंच के, जिसका नाम है एल्सेस और लॉरेन को जीत लिया। The order from Berlin means Berlin का है सिटी ऑफ जर्मनी, जर्मनी का एक बहुत ही नामी सिटी मीन्स जहाँ उसका इम्पोर्टेंट प्लेस होता है जर्मनी का, जहाँ से ऑर्डर आया था। Means the order of order from Berlin came the Germany, the German language was imposed on French speaking people. Means जो जब जर्मनी ने फ्रेंच के दो डिस्ट्रिक्ट को जीत लिया एल्सेस और लॉरेन को, तो उसने बर्लिन मीन्स अपने फ्रेंच फ्रांस के एक जगह बर्लिन से ऑर्डर भेजा कि जर्मन लैंग्वेज के जगह फ्रेंच, फ्रेंच लैंग्वेज के जगह जर्मन को लागू किया जाए, मीन्स जर्मन को जर्मन बोलने बोला जाए एल्सेस और लॉरेन के लोगों को। The story highlight the dismay and distress of Mister Hamel, his students and villager of Alsace and Lorraine. यह स्टोरी बताता है बेचैनी और परेशानी जो इस चैप्टर में मिस्टर हैमेल और उसके स्टूडेंट्स और गांव के लोग जो एल्सेस और लॉरेन में रहते हैं उसके। देखिए उसे हम फिगर के रूप में कुछ बताए हैं, फिगर जो आपके लिए बहुत ही मददगार करेगी। यहाँ दो देश है, फ्रांस एंड जर्मनी, तो दोनों में युद्ध हुआ। फ्रांस में दो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, एल्सेस एंड लॉरेंस, दोनों में लड़ाई हुआ तो जर्मनी विन किया। और इसी दोनों डिस्ट्रिक्ट जो जर्मनी का फुरसिन, फुरसिन का एक सिटी है बर्लिन, ठीक है। तो वही जीतने के बाद फिर क्या बोलता है कि यहाँ पे जो है अब फ्रांस की जगह जर्मन लैंग्वेज बोला जाए। तो देखिए अब स्टोरी स्टार्ट होता है, तो पहले देख लें कैरेक्टर क्या है इस स्टोरी में, किसका किसका कैरेक्टर। तो यहाँ तीन चीज़ के कैरेक्टर्स है। यहाँ तो पता चल गया कि जो फ्रांस है जर्मनी को फ्रांस है जर्मनी को हरा, मतलब फ्रांस को जर्मनी हरा करके अपने कब्जे में कर लिया है फ्रांस के दो डिस्ट्रिक्ट को। तो यहाँ अब स्टार्ट होती है कि यहाँ मेन कैरेक्टर्स किस है, नैरेट्स किधर। तो यहाँ एक छोटा सा बच्चा, a little student name Franz, उसका नाम फ्रेंच है। Second a French teacher name mister Hamel, एक फ्रेंच टीचर उसका नाम मिस्टर हैमल है। और तीसरा कुछ विलेजर्स है, मीन्स सम विलेजर्स। चलिए अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। अब समरी से हम, हम स्टार्ट करते हैं। तो समरी के लिए आपसे हम स्टार्ट करेंगे शुरू से। Summary number first, Franz start for a school very late. जो फ्रेंच जो बच्चा है, जो छोटा सा स्टूडेंट है, वो अपने स्कूल के बहुत लेट होता है। He feared a scolding from mister Hamel, means M Hamel. वह मिस्टर हैमल से डर रहा था, डांट के लिए डर रहा था। Mister Hamel had given a lesson on participle to all student. जो मिस्टर हैमल उसके टीचर हैं, वह एक लेसन दिए हुए थे याद करने के लिए सभी स्टूडेंट को पार्टिसिपल्स पे। आप लोग भी पार्टिसिपल्स पढ़े होंगे नाइन टेंस में। Next, Franz had not prepared his lesson. जो फ्रेंच जो बच्चा था उस लेसन को नहीं प्रिपेयर करता, नहीं तैयारी करता है। Next, big crowd in front of the bulletin boards. Means जब वह स्कूल लेट चला तो वह देखा क्या अपने रास्ते में सोचते आ रहा था कि आज तो हमको डांट पड़ेगी, हम तो पार्टिसिपल्स के बारे में प्रिपेयर नहीं हुए। तो रास्ते में आते हुए देखा कि बिग क्राउड मीन्स बहुत ही बड़ा भीड़ लगा हुआ है बुलेटिन बोर्ड के पास। बुलेटिन बोर्ड होता है क्या? तो people receive news from here, means लोग जहाँ से न्यूज प्राप्त करते हैं उसे बुलेटिन बोर्ड कहा गया है। Franz found school unusually quiet. जो फ्रेंच छोटा बच्चा होता है वह पाता है कि उसका स्कूल में काफ़ी असामान्य है, मीन्स उसके स्कूल के आसपास काफ़ी असामान्य है प्रत्येक दिन के प्रति। The usual hustle bustle means जो हस्टल बस्टल मतलब डेली रूटीन साउंड्स। नेक्स्ट पता चलेगा hustle bustle opening and closing of desk repeated sound of lesson was not there. Means इसलिए आज असामान्य लग रहा था कि देखो नेक्स्ट जो वर्ड लिखा था यूजुअल हस्टल एंड बस्टल, जो प्रत्येक दिन का चहल पहल, जिसको हस्टल बस्टल चहल पहल मीन्स जो हल्ला शोरगुल होता था किसका, opening of and closing of desk repeated means school खुलने के बाद डेस्क जो मेज होता है, जो बेंच होता है, उसे बच्चे आगे पीछे करके झाड़ू लगाते हैं, बैठते हैं, ठीक है, और टीचर आने से पहले उसके लेसन्स जो होता है उसको याद करते हैं, लेकिन उस दिन क्या कुछ नहीं होता वहाँ पे, लेसन वाज नोट दे रहा, यानी वहाँ पे बाहर आवाज़ तक नहीं आ रहा है, प्रत्येक दिन आवाज़ आता था लेकिन इस पर आवाज़ भी नहीं आता। Next, he went inside the classroom. तो क्या जब वहाँ स्कूल पहुँचता है तो वह देखता है यानी कि यूजुअल मतलब अनयूजुअल देखता है, हमेशा यानी कि असामान्य रूप से देखता है, हमेशा की तरह नहीं दिखता है, तो वह फिर क्लास की ओर चुपचाप जाता है। He went He went inside the classroom. Next, Franz were frightened but nothing happened. Mr. Hamel very kindly say him to go his place. ठीक है, तो क्या होता है कि फ्रेंच डर रहा था, फ्रेंच आर फ्राइटेंड, फ्रेंच डर रहा था, बट नथिंग हैपेंड, किंतु कुछ नहीं हुआ। अब मिस्टर हैमल बहुत प्यार से बोलते हैं उसे कि go to his place means तुम अपने प्लेस पे जाके बैठ जाओ। Next, Franz surprise to see teacher cloth and village villager sitting at the back desk. ठीक है, और जो फ्रेंच होता है और सस और आश्चर्यचकित हो जाता है जब वह देखता है अपना क्लास में जाता है, देखता है कि उसे टीचर के क्लॉथ जो है नए नए क्लॉथ पहना हुआ, वह कैप्स पहना हुआ था, जालीदार कुर्ता होता है, पजामा होता है, और कोट्स पहना हुआ था। और एक और जो विलेजर्स जो गाँव वाले हैं पीछे डेस्क में बैठे हुए थे, जहाँ कोई बच्चे नहीं बैठते थे, जो डेस्क जो बेंच गंदा होता था वहाँ पे विलेजर्स लोग बैठे हुए थे इस दिन। Then Mister Hamel broke the shocking news that all school of French district would teach German language from now on. तब जो होता है मिस्टर हैमल वो सारे परेशानी जो सारे शॉकिंग न्यूज होता है, जो विलेजर्स बैठे हुए थे, जो आज चुपचाप क्लास लगता है, उसको वो तोड़ देता है और बता देता है कि, कि फ्रेंच के सभी स्कूल के डिस्ट्रिक्ट में आज से जर्मन लैंग्वेज को पढ़ाया जाएगा, मीन्स फ्रेंच छुड़ा के जर्मन को। नेक्स्ट पॉइंट है a new teacher would teach German to them. एक नया टीचर आपको जर्मन पढ़ाएगा। Mister Hamel announce that it is my last last lesson in French. और मिस्टर हैमल बोलते हैं कि यह मेरा लास्ट लेसन है फ्रेंच में। आगे बताते हैं Mister Hamel was transformed and change person. ठीक है, मिस्टर हैमल आज से ट्रांसफर आने के रूपांतरित हो चुके हैं और पर यहाँ के लिए चेंज यहाँ के लिए बदल चुके हैं। नेक्स्ट समरी देखते हैं हम। Didn't use his ruler when French got mix up. और वह रूलर का प्रयोग नहीं करे जब फ्रेंच अपने अनडिसिप्लिन में हुआ, अपने में अपने बिना टाइम से आया। प्रत्येक दिन अगर वह लेट से आता तो उसे मार पड़ती, आज उसे मार नहीं पड़ी। मीन्स इसी प्रकार से जो मिस्टर हैमल हैं वह चेंज पर्सन हो गए थे और रूपांतरित हो गए थे। Mister Hamel regret that the people of Alsace were indifferent of learning their mother tongues French. और मिस्टर हैमल अपने आप में खेद व्यक्त करता है, अपने आप में गिल्टी महसूस करता है किसके प्रति, Alsace of people means Alsace और लॉरेंस के पीपल के लोग प्रति उदासीनता बताता है कि उदासीनता मतलब आपको उसके अंदर कोई यानी उदासीनता मतलब जिसके अंदर कोई रंग ना हो, उदासीन हो मीन्स उसके मदर टंग होते हुए फ्रेंच मीन्स फ्रांस के लोगों को फ्रेंच मदर टंग होते हुए भी उन्हें वह नहीं सीख पाए और नहीं सिखा पाए। इसी के प्रति जो मिस्टर हैमल है वह रिग्रेट्स मतलब खेद व्यक्त करते हैं, क्योंकि अगर आपका मदर टंग और आप मुझे नहीं सीखते पढ़ने के लिए तो दूसरी का फ्रेंच दूसरे का लैंग्वेज कितना सीख सकते हैं। Next, Mister Hamel told his student and villagers to respect and guard French and never forget it. और मिस्टर हैमल अपने स्टूडेंट्स और विलेजर्स को कहते हैं है कि जो आपका लैंग्वेज है फ्रेंच, उसका रिस्पेक्ट करें, गार्ड करें और कभी उसे ना भूलें। Because he declare that French was the most beautiful and logical language, क्योंकि वह बताते हैं, वह डिक्लेयर करते हैं कि फ्रेंच जो लैंग्वेज है वो बहुत ही ब्यूटीफुल और लॉजिकल लैंग्वेज है। He want to speak more, emotion choked him. वह कुछ और बोलना चाहते थे लेकिन उसी के अंदर बहुत ही ज़्यादा इमोशंस हो गए और बहुत ही ज़्यादा उनके अंदर घृणाहट जो बोले या तो उसके अंदर जो चौक हिम हो गए। Then he took a piece of chalk and wrote as well as large as he could on board. और वह अपने एक चौक का टुकड़ा उठाते हैं और जितना से जितना बड़ा हो सके उतना बड़ा लिखते हैं। Vive of France means long live France means France अमर रहे। He made a gesture in his hand asking then go out, the school is dismissed, you may go now. तब वह एक इशारा बनाते हैं अपने हाथों से और बोलते हैं कि आपका स्कूल ख़त्म हो गया, आप जा सकते हैं। इसी प्रकार से स्टोरी ख़त्म हुआ। बच्चे आप आसानी से लिख सकते हैं इस स्टोरी को, क्योंकि क्वेश्चन अधिकतर दस मार्क्स के लिए पूछा जाता है। Write the short, write the story of the last in own words. यहाँ से हर क्वेश्चन का आंसर बना सकते हैं और हर एक तरीके से आप लिख सकते हैं। मैं इसका क्वेश्चन नीचे डाल दे रहा हूँ, आगे डाल दे रहा हूँ, अब देखिए बना के मेरे पास सेंड कर सकते हैं। Thank you, best of luck and बने रहिए मेरे साथ। पसंद आया तो like and comment and subscribe my channel and share. Thank you.